नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जो आंकड़े जारी किए हैं उसके अनुसार पिछले 24 घंटे में पूरे बिहार से 3536 नए संक्रमित मरीज मिले हैं। इसके साथ ही बिहार में कोरोना की कुल संख्या पहुंच गई है एक लाख एक हजार नौ सौ छह पर। अगर बात करें पिछले 24 घंटे में किन जिलों से कितने संक्रमित मरीज मिले हैं तो उनमें अररिया बहत्तर, अरवल बीस, औरंगाबाद बासठ, बांका पैंतीस, बेगूसराय एक सौ उनचालीस, भागलपुर चौवन, भोजपुर सत्तर, बक्सर पचासी, दरभंगा उनहत्तर, ईस्ट चंपारण एक सौ संतावन, गया एक सौ अड़तीस, गोपालगंज छियालीस, जमुई नौ, जहानाबाद नवासी, कैमूर तैंतालीस, कटिहार एक सौ इक्यावन, खगड़िया पैंतालीस, किशनगंज चालीस, लखीसराय चालीस, मधेपुरा एक सौ बाईस, मधुबनी एक सौ सतासी, मुंगेर छप्पन, मुजफ्फरपुर एक सौ छियासठ, नालंदा इकहत्तर, नवादा अड़तीस, पटना चार सौ तिरानवे, पूर्णिया एक सौ बावन, रोहतास तिहत्तर, सहरसा एक सौ पंद्रह, समस्तीपुर बावन, सारण सौ, शेखपुरा छियासठ, शिवहर बारह, सीतामढ़ी एक सौ अड़तीस, सिवान चौंसठ, सुपौल उनहत्तर, वैशाली इक्यावन, वेस्ट चंपारण एक सौ इकतालीस। इस तरह पिछले 24 घंटे में पूरे बिहार से पैंतीस सौ छत्तीस नए संक्रमित मरीज मिले हैं। पिछले 24 घंटे में पैंतीस सौ छत्तीस नए संक्रमित मरीज मिले हैं, लेकिन पिछले 24 घंटे में तैंतीस सौ अड़सठ मरीज ठीक होकर घर भी लौट चुके हैं। तो कहा जा सकता है कि पिछले 24 घंटे में आंकड़ा लगभग ठीक होने का और नए मरीजों के मिलने का लगभग बराबर है। अगर कुल बात करें कि एक लाख एक हजार नौ सौ छह जो बिहार में कुल संक्रमित मरीजों की संख्या हो चुकी है, उसमें से कितने ठीक हुए हैं, तो अड़सठ हजार छह सौ पचहत्तर मरीज रिकवर होकर घर जा चुके हैं। एक्टिव केसों की बात करें तो पूरे बिहार में बत्तीस हजार सात सौ पंद्रह एक्टिव केस अभी मौजूद है। रिकवरी प्रतिशत बिहार का सड़सठ दशमलव तीन नौ प्रतिशत का है। वहीं अगर बात करें पिछले 24 घंटे में कोरोना सैंपल की जांच की तो एक लाख तेरह हजार चार सौ अंठानवे सैंपल की जांच पिछले 24 घंटे में हुई है। हालांकि अगर देखा जाए तो पिछले 24 घंटा में यानी 14 अगस्त को जो जांच हुई है कोरोना की एक लाख तेरह हजार, वो आंकड़े तेरह अगस्त की तुलना में कम है, क्योंकि तेरह अगस्त को एक लाख इक्कीस हजार सैंपल की जांच हुई थी। हालांकि फिर भी बिहार में अब जांच प्रतिदिन एक लाख से ज्यादा होने लगी है। चलिए एक नजर डाल लेते हैं कि किस जिले में कितने एक्टिव केस हैं और कुल संक्रमित मरीजों की संख्या किस जिले में कितनी है। अररिया पॉजिटिव केस उन्नीस सौ छह, एक्टिव केस नौ सौ बानवे, अरवल पॉजिटिव केस नौ सौ संतानवे, एक्टिव केस तीन सौ उन्नीस, औरंगाबाद पॉजिटिव केस अठारह सौ सत्रह, एक्टिव केस पाँच सौ तिरानवे, बांका पॉजिटिव केस तेरह सौ ग्यारह, एक्टिव केस चार सौ ग्यारह, बेगूसराय पॉजिटिव केस उनचालीस सौ पचपन, एक्टिव केस सोलह सौ चौबीस, भागलपुर पॉजिटिव केस उनचालीस सौ चौहत्तर, एक्टिव केस आठ सौ तिहत्तर, भोजपुर Positive case सत्ताईस सौ तिरासी, एक्टिव केस आठ सौ बीस, बक्सर पॉजिटिव केस तेईस सौ अस्सी, एक्टिव केस आठ सौ बहत्तर, दरभंगा पॉजिटिव केस सत्रह सौ दो, एक्टिव केस छः सौ चौदह, गया पॉजिटिव केस छत्तीस सौ तिरानवे, एक्टिव केस एक हज़ार इकतीस, गोपालगंज पॉजिटिव केस उन्नीस सौ, एक्टिव केस छः सौ सोलह, जमुई पॉजिटिव केस बारह सौ उनसठ, एक्टिव केस दो सौ तीस, जहानाबाद पॉजिटिव केस अठारह सौ चौदह, एक्टिव केस छः सौ नब्बे, कैमूर पॉजिटिव केस एक हज़ार, एक्टिव केस दो सौ सैंतालीस, कटिहार पॉजिटिव केस पैंतीस सौ बीस, एक्टिव केस सोलह सौ सोलह, खगड़िया पॉजिटिव केस उन्नीस सौ बारह, एक्टिव केस चार सौ बावन, किशनगंज पॉजिटिव केस तेरह सौ चौंसठ, एक्टिव केस चार सौ अड़तालीस, लखीसराय पॉजिटिव केस बारह सौ नब्बे, एक्टिव केस तीन सौ पचहत्तर, मधेपुरा पॉजिटिव केस चौदह सौ चालीस, एक्टिव केस पाँच सौ उनसठ, मधुबनी पॉजिटिव केस सत्ताईस सौ छत्तीस, एक्टिव केस ग्यारह सौ सतासी, मुंगेर पॉजिटिव केस उन्नीस सौ चालीस, एक्टिव केस छः सौ बाईस, मुजफ्फरपुर पॉजिटिव केस इकतालीस सौ सैंतालीस, एक्टिव केस बारह सौ एक, नालंदा पॉजिटिव केस छत्तीस सौ तिहत्तर, एक्टिव केस नौ सौ चौंसठ, नवादा पॉजिटिव केस अठारह सौ बावन, एक्टिव केस तीन सौ संतावन, पश्चिम चंपारण पॉजिटिव केस छब्बीस सौ अड़सठ, एक्टिव केस नौ सौ सत्ताईस, पटना पॉजिटिव केस सोलह हज़ार तीन सौ छियासठ, एक्टिव केस चार हज़ार बाईस, पूर्वी चंपारण पॉजिटिव केस तैंतीस सौ पंचानवे, एक्टिव केस सोलह सौ अट्ठाईस, पूर्णिया पॉजिटिव केस छब्बीस सौ छप्पन, एक्टिव केस सात सौ इकहत्तर, रोहतास पॉजिटिव केस पैंतीस सौ नब्बे, एक्टिव केस नौ सौ छत्तीस, सहरसा पॉजिटिव केस इक्कीस सौ आठ, एक्टिव केस एक हज़ार बाईस, समस्तीपुर पॉजिटिव केस छब्बीस सौ छब्बीस, एक्टिव केस आठ सौ इकहत्तर, सारण पॉजिटिव केस इकतीस सौ बहत्तर, एक्टिव केस एक हज़ार तीस, शेखपुरा पॉजिटिव केस चौदह सौ पाँच, एक्टिव केस छः सौ बयालीस, शिवहर पॉजिटिव केस पाँच सौ छियालीस, एक्टिव केस एक सौ इकहत्तर, सीतामढ़ी पॉजिटिव केस अठारह सौ चालीस, एक्टिव केस आठ सौ सत्रह, सिवान पॉजिटिव केस चौबीस सौ बयालीस, एक्टिव केस छः सौ आठ, सुपौल पॉजिटिव केस अठारह सौ तेईस, एक्टिव केस पाँच सौ बानवे, वैशाली पॉजिटिव केस उनतीस सौ चार, एक्टिव केस नौ सौ पैंसठ। इस तरह पूरे बिहार में एक लाख एक हज़ार नौ सौ छः मामले कुल संक्रमण के कोरोना के मिले हैं। अड़सठ हज़ार छः सौ पचहत्तर लोग ठीक होकर घर जा चुके हैं। पाँच सौ पंद्रह लोगों ने बिहार में कोरोना से अपनी जान गंवाई है। वहीं एक्टिव केसों की बात करें तो बत्तीस हज़ार सात सौ पंद्रह अभी भी कोरोना के एक्टिव केस पूरे बिहार में मौजूद हैं। तो ये था आज का बिहार का कोरोना अपडेट, जो कि पूर्ण रूप से सारे विवरण के साथ हमने आपके सामने रखा था। बिहार में लॉकडाउन का कल आखिरी दिन है, जैसा कि बिहार सरकार का आदेश था, तो हो सकता है कि कल लॉकडाउन का दूसरा आदेश जारी हो और उम्मीद है, जैसा कि खबरें मिल रही हैं, कि लॉकडाउन बिहार में फिर से बढ़ाया जा सकता है। लेकिन जिस तरह से बिहार में छूटें हैं वो छूट जारी रहेंगी। लॉकडाउन अब कड़ा नहीं होगा जितना कि कड़ा पहले हुआ था। पूर्ण रूप से लॉकडाउन अब लागू होने की उम्मीद काफी कम है। लॉकडाउन जिस तरह से है उसी तरह से बढ़ाया जा सकता है, लेकिन बस को लेकर अभी फिलहाल कोई खबर नहीं है कि बसें चलेंगे कि नहीं, क्योंकि इस लॉकडाउन में भी बसें नहीं चल रही हैं। तो ये देखने वाली बात है कि बिहार सरकार बस चलाने का जो आदेश है वो जारी करती है कि नहीं, क्योंकि कल लॉकडाउन का आखिरी दिन है, तो कल ही इस पर कोई आदेश या कोई खबर आएगी। तो जैसे ही इस पर कोई खबर आती है तो हम आप तक जरूर जल्द से जल्द पहुंचाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि बेमतलब की बेवजह और गलत खबरें हम आप तक नहीं पहुंचाने चाहते हैं, और क्योंकि इससे भ्रम पैदा होता है और लोगों में विश्वास की भावना भी कम हो जाती है, और इस तरह इसी वजह से हम इससे बचना चाहते हैं। तो फिलहाल खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।